एक तरफ जहाँ अवैध निर्माण पे लगातार बुलडोजर चल रहा है, वहीं कुछ ऐसे बिल्डर्स हैं जिनको बुलडोजर की कार्रवाई का डर नहीं है। ऐसा ही एक मामला ghaziabad के राजेंद्र नगर के सेक्टर तीन से सामने आया, जहाँ पे जीडीए द्वारा नक्शा पास भी किया गया है, लेकिन नक्शे के हिसाब से निर्माण नहीं हो रहा। उसके बावजूद भी ghaziabad विकास प्राधिकरण अपनी आँखें बंद कर रखा है उसने। और मामले पर हमारे संवाददाता जितेंद्र गौतम ने ghaziabad विकास प्राधिकरण के सचिव ब्रजेश कुमार से बात की करनी चाहिए तो उन्होंने अपना पल्ला झाड़ते हुए अपर सचिव सीपी त्रिपाठी पे बात टाल दी। लेकिन जब हमारी टीम ने जीडीए के अपर सचिव सीपी त्रिपाठी से बात करनी चाहिए तो उन्होंने बड़े ही बेधड़क अंदाज में कहा कि वो अपने सचिव के आदेश को नहीं मानते हैं, जाकर उनसे कह दीजिए।
ghaziabad में लगातार अवैध निर्माण होता जा रहा है, जिसकी खबर News1 India ने पहले भी दिखाई थी और ऐसे ही एक खबर हम आपको दोबारा दिखाने जा रहे हैं। इस वक्त मैं ghaziabad के राजेंद्र नगर सेक्टर तीन में मौजूद हूँ और सामने जो आप मकान बनता हुआ देखेंगे, ये दरअसल नक्शे के पूरी तरह से विपरीत बनाया जा रहा है, लेकिन इसमें सबसे बड़ी मिली भगत जीडीए और यहाँ के बिल्डरों की मानी जा रही है। यहाँ जिस तरह से इस बिल्डिंग को बनाया जा रहा है, नक्शे में कुछ अलग ही दिखाया गया है, लेकिन यहाँ कुछ अलग निर्माण हो रहा है। तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे तो यहाँ पर एक बोर्ड भी लगाया गया है जिस पर लिखा गया है यह नक्शा जीडीए द्वारा एस प्लस फोर पास है। लेकिन सबसे बड़े सवाल ये भी हैं कि एस प्लस अगर ये यहाँ पर पास है तो किस मानकों के हिसाब से पास है, क्योंकि यहाँ पर अपार्टमेंट टाइप का निर्माण हो रहा है जिसकी तस्वीरें भी आप देख सकते हैं। और मैं अगर कोशिश करूंगा तो आपको अंदर से भी दिखाने की कोशिश करूंगा कि जिस तरह का निर्माण जीडीए में आ, होना चाहिए, जो जीडीए के गाइडलाइन से होना चाहिए, वो निर्माण यहाँ पर नहीं है। यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरह से अपार्टमेंट बनाने का काम यहाँ पर किया जा रहा है और इस तरह के अपार्टमेंट बनाकर जहाँ एक और भारी राजस्व को चूना लगाया जाता है, वहीं दूसरी ओर लोगों की जान पर भी खिलवाड़ किया जाता है। तस्वीरें आपके सामने हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें, यहाँ आप देख सकते हैं जो एनजीटी के जो नियम होते हैं उसके तहत इस तरह का जो मटेरियल होता है उसको यहाँ पर ढककर रखना होता है, लेकिन ये मटेरियल पूरी तरह से उखड़ा हुआ है, जो कि ghaziabad में प्रदूषण का भी एक बहुत बड़ा केंद्र बनता है। तमाम ऐसी चीज़ें हैं, कुल मिलाकर कहा जा सकता है ghaziabad के राजेंद्र नगर सेक्टर तीन में ग्यारह बटा एक सौ सात में जो निर्माण हो रहा है वो पूरी तरह से नक्शे के विपरीत है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर एक बोर्ड लगाया गया है जिस पर लिखा है कि ये पूरी तरह से नक्शे के द्वारा ही बनाया जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि यहाँ पर जो भी अधिकारी हैं या फिर जिसकी भी जिम्मेदारी यहाँ बनती है, वो अधिकारी यहाँ क्या कर रहे हैं? क्या उनकी नज़रों में ये प्लॉट अभी तक नहीं आया है? अगर एक आ, सूत्रों की माने तो इस प्लॉट के खिलाफ लगातार तीन से चार आरटीआई भी डाली गई हैं, लेकिन उसका जवाब भी जीडीए ने नहीं दिया है। अपने सहयोगी राम गोपाल त्रिपाठी के साथ मैं जितेंद्र गौतम, News1 India.